Punjab national bank Q three में बेहद ही शानदार नतीजे, चाहे प्रॉफिट के लेवल पर देखें या बैंक के बिजनेस लेवल पर देखें, बैंक के एसेट क्वालिटी के लेवल पर देखें, बैंक ने बेहद ही शानदार नतीजे पेश किए हैं। चाहे हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें या वाई ऑन वाई बेसिस पर देखें। बैंक देखा जाए तो आज से तीन से चार महीने पहले लगभग सिक्सटी रुपीज़ के आसपास काम कर रहा था। हमने उस समय भी इस बैंक को लेकर लगभग ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त को वीडियो बनाई थी और उस समय शेयर, बैंक का शेयर लगभग सिक्सटी रुपीज़ के आसपास था और वहाँ से देखा जाए तो लगभग सेवेंटी परसेंट की तेज़ी दिखा चुका है। और अगर अपने लोअर लेवल से देखा जाए तो इस बैंक ने काफ़ी बड़ी तेज़ी यहाँ पर दिखाई है। और अब सवाल यहाँ पर यह है कि एक सौ पाँच रुपये के प्राइस पर क्या बैंक का शेयर यहाँ से आपको फर्दर एक बड़ी रैली दिखा सकता है इन नतीजों के दम पर? क्योंकि बैंक के जो नतीजे आए हैं वो क्लियर कट एक व्यू दे रहे हैं कि बैंक की आने वाले समय में यहाँ पर री रेटिंग हो सकती है। इस री रेटिंग में ये बैंक कहाँ तक आपको जाता हुआ दिख सकता है, तो आज के इस वीडियो में ये सब बातें मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ और आपको बैंक के रिजल्ट के बारे में भी काफ़ी कुछ ऐसा बताने वाला हूँ जो इस बैंक की री रेटिंग के काफ़ी बड़े आने वाले समय में कारण बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं VIPIN JAIN, founder of learn equity with VIPIN JAIN. Friends, अगर आप शेयर मार्केट में Demat account खुलवाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर दिए गए लिंक के माध्यम से आप स्टॉक्स के साथ Demat account खुलवा सकते हैं। आप अगर हमारे लिंक से आप स्टॉक्स के साथ Demat account खुलवाएंगे तो हम आपको टेलीग्राम पर premium membership free of cost provide कराएंगे, जहां पर आपको daily market updates free of cost provide कराए जाते हैं। Punjab national bank PSU sector का दिग्गज बैंक, जो कि एट प्रेजेंट लगभग टेन थाउजेंड प्लस ब्रांचेस का नेटवर्क ऑपरेट कर रहा है और ये बैंक पास्ट में देखा जाए काफ़ी दिक्कतों से गुजरा है। बैंक ने काफ़ी कुछ फेस किया है और कहीं ना कहीं ये काफ़ी बड़ा कारण था कि बैंक का शेयर आपको तीस से पैंतीस रुपए के आसपास भी किसी समय मिल रहा था। पर अब बैंक के शेयर में जो तेज़ी आ रही है वो क्लियर कट ये संकेत दे रही है कि बैंक अब पिछली बातों को दूर करके अब इस बैंक ने अपनी एसेट क्वालिटी में, अपनी ग्रोथ के अंदर काफ़ी सुधार दिखाए हैं और ये बैंक अब स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट वाला बैंक दिखता जा रहा है। क्यू थ्री क्वार्टर के अंदर इस बैंक ने बाईस सौ करोड़ रुपए का प्रॉफिट दर्ज किया है। सिंगल क्वार्टर के अंदर ये बैंक बाईस सौ करोड़ रुपए के प्रॉफिट के अंदर बैठा हुआ है क्यू थ्री के अंदर। तो क्यों नहीं इस बैंक की री रेटिंग होगी? तो बैंक का प्रॉफिट जिस हिसाब से आया है वो कहीं ना कहीं इस बैंक की री रेटिंग के लिए काफ़ी बड़ा कारण बनने वाला है। और वैसे अगर आप बैंक की परफॉर्मेंस की बात करें तो क्यू थ्री के अंदर इस बैंक ने बेहद ही शानदार परफॉर्मेंस दी है। जैसा मैंने आपको बताया कि बैंक का नेट प्रॉफिट 2223 करोड़ रुपए जो रिकॉर्ड हुआ है उसमें देखा जाए तो 253% की ग्रोथ है वाई ऑन वाई बेसिस पर। पिछले फाइनेंशियल ईयर के सेम क्वार्टर के अंदर 629 करोड़ रुपए का प्रॉफिट था इस बैंक का, जो कि 2223 करोड़ रुपए हुआ है इस क्वार्टर के अंदर। तो आप सोचिए बैंक के प्रॉफिट में कितना बड़ा उछाल है।
बैंक की net interest income ten thousand two hundred ninety three crore रुपए रिकॉर्ड हुई है, जिसमें ट्वेल्व परसेंट की ग्रोथ है वाई ऑन वाई बेसिस पर, जो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर के सेम क्वार्टर के अंदर nine thousand one hundred seventy nine C R थी। यानी कि बैंक के बिजनेस में इस समय काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिख रही है। अगर आप एसेट लेवल पे भी देखें तो बैंक ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। बैंक का ग्रॉस एनपीए 6.24% के आसपास आ गया है, जिसके अंदर देखा जाए तो 352 बेसिस पॉइंट्स की यहाँ पर गिरावट है वाई एन वाई बेसिस पर। बैंक का नेट एनपीए 0.961% के नीचे आ चुका है इस बैंक का नेट एनपीए, जिसके अंदर देखा जाए 234 बेसिस पॉइंट्स की यहाँ पर गिरावट दिख रही है। बैंक का प्रोविजन कवरेज रेशो 94% के आसपास खड़ा है, जो कि 91% के आसपास था पिछले फाइनेंशियल ईयर के सेम क्वार्टर के अंदर। यानी कि बैंक जो है प्रोविजंस को भी बैंक ने बढ़ाया है। अगर कहीं एनपीए दिखे हैं बैंक ने तो उसको ऑलरेडी कवर अप करके तो बैंक ने अपनी एसेट क्वालिटी को स्टेबल करने की कोशिश की है। बैंक का ओवरऑल बिजनेस, जिसके अंदर हम डिपॉजिट और एडवांसेस दोनों की बात करें तो उसके अंदर लगभग 11% की ग्रोथ है वाई ऑन वाई बेसिस पर। ओवरऑल बैंक का बिजनेस 11% बढ़ा है। डिपॉजिट लगभग 9.35% बढ़ा है वाई ऑन वाई बेसिस पर। एडवांसेस लगभग 12.40% की ग्रोथ है। यानी कि बैंक जो लोन बांट रहा है, अब अपनी लोन बांटने की स्पीड को ये बैंक तेज कर चुका है। बैंक को ग्रोथ मिल रही है क्योंकि बैंक के पास अच्छा खासा बड़ा ब्रांच नेटवर्क है, उसका फ़ायदा भी ये बैंक अच्छे तरीके से यहाँ पर उठा रहा है, जिसके कारण इसके यहाँ पर एडवांसेस में आपको डबल डिजिट ग्रोथ दिखी है। देखा जाए जो बैंक की लोन बुक है, जिसमें रिटेल, एग्री, एमएसएमई जो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बैंक की लोन बुक का हिस्सा आता है, उसके अंदर इस समय डबल डिजिट ग्रोथ है। यानी कि जो रिटेल, एग्री, एमएसएमई जो बैंक की जो लोन बुक है वो इस समय डबल डिजिट के हिसाब से ग्रो हो रही है वाई एन वाई बेसिस पर। तो आप देखिए कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा कारण है इस बैंक के एडवांसेस में इतनी बड़ी ग्रोथ आने का। इससे भी ज़्यादा जो बड़े और मुख्य बात यहाँ पर दिखती है वो है मैनेजमेंट की गाइडेंस। जो मैनेजमेंट ने गाइडेंस इस साल के लिए इस बैंक को लेकर सामने रखी थी, मुझे लगता है ये बैंक उस गाइडेंस के हिसाब से बिल्कुल वेल पोजीशन दिखाई दे रहा है इस समय। इस साल के तीन क्वार्टर अब तक बीत चुके हैं और तीनों क्वार्टर के हिसाब से हम देखें तो बैंक जो है इस समय आउट परफॉर्म कर रहा है। बैंक की जो क्रेडिट ग्रोथ है, जैसा मैंने आपको बताया लोन बुक के अंदर, वो इस समय लगभग मैनेजमेंट की गाइडेंस के हिसाब से 12 से 13% की ग्रो होनी चाहिए ईयरली बेसिस पर अगर हम देखें, और अगर हम नाइन मंथ के बेसिस पर देखें तो लगभग 13% की ग्रोथ है। यानी कि बैंक के मैनेजमेंट की गाइडेंस अनुसार क्रेडिट ग्रोथ ऑन ट्रैक है। डिपॉजिट ग्रोथ 10 से 11% की मैनेजमेंट ने गाइडेंस दी है, 9.35% पर है नाइन मंथ के बेसिस पर। देखा जाए डिपॉजिट ग्रोथ भी लगभग 10% को टच करने के आसपास हमें दिख रही है, गाइडेंस के अनुसार ही वो भी परफॉर्म कर रही है। नेट इंटरेस्ट इनकम लगभग 10% की गाइडेंस दी थी मैनेजमेंट ने एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए, 18.91% की ग्रोथ है।
नाइन मंथ बेसिस पर। नेट इंटरेस्ट इनकम पे जो मैनेजमेंट की गाइडेंस थी उसको बैंक ने बीट कर दिया है। ग्रॉस एनपीए बिलो सिक्स परसेंट लाने के पास बैंक बात कर रहा है, जो कि इस समय six point two four percent पे आ चुका है रिड्यूस होके, यानी कि इस साल के अंत तक बैंक ग्रॉस एनपीए को छः परसेंट के नीचे ले आएगा। नेट एनपीए बिलो वन परसेंट लाने की बैंक बात कर रहा था एफ वाई ट्वेंटी फोर के अंदर, नाइन मंथ में ही लगभग zero point nine six percent हो चुका है। नेट एनपीए वन परसेंट के नीचे आ चुका है। तो बैंक के मैनेजमेंट ने जिस हिसाब से गाइडेंस दी थी बैंक एग्जैक्ट वैसा ही परफॉर्म कर रहा है। और ये प्राइवेट सेक्टर का बैंक नहीं है, ये पीएसयू बैंक है। बैंक के मैनेजमेंट को रिकवरी की अगर बात करें तो बाईस हज़ार करोड़ रुपए की रिकवरी की उम्मीद थी इस साल, यानी कि जो पिछले बैंक के एनपीए हुए हैं उसमें जो बैंक को रिकवरी हो रही है लगभग बैंक को बाईस हज़ार करोड़ इस साल वापस आने की उम्मीद थी, जिनको बैंक प्रोविज़न लेके एनपीए घोषित कर चुका है उसमें रिकवरी की बात करें तो लगभग बाईस हज़ार करोड़ की रिकवरी की उम्मीद थी, जो अब तक साढ़े सत्रह हज़ार करोड़ रुपए हो चुकी है। तो बैंक ने अच्छी खासी रिकवरी करी है इस साल। और देखा जाए तो जो बैंक का इस क्वार्टर के अंदर रिजल्ट में यहाँ पर हमें इतना बड़ा प्रॉफिट उछाल दिख रहा है, उसमें एक सबसे बड़ा कारण जो मुझे दिख रहा है कि बैंक का प्रोविज़न कम होना। बैंक ने यहाँ पर प्रोविज़न कम किया है, यानी कि बैंक को एनपीए जो है अब खास नहीं दिख रहा या एनपीए बढ़ता नहीं दिख रहा, जिसके कारण बैंक जो है प्रोविज़न जो पीछे ले रहा था अब उसको आगे बढ़ाए। ये बैंक के प्रॉफिट में हमें आने वाले समय में ऐसा ही ट्रेंड दिखने की उम्मीद है कि बैंक को अपने एनपीएस पर यहाँ पर अब फर्दर प्रोविज़न लेने की यहाँ पर जरूरत नहीं है, या कह सकते हैं बैंक वेल पोजीशन दिख रहा है। और जिस हिसाब से इस बैंक का प्रॉफिट बढ़ रहा है, जिस हिसाब से इस बैंक का ईपीएस बढ़ रहा है, कोई बड़ी बात नहीं है कि एफ वाई ट्वेंटी फोर के अंदर ये बैंक डबल डिजिट आरओई वाला बैंक बन जाए। बैंक देखा जाए तो नाइन मंथ बेसिस पर अब तक लगभग 5200 करोड़ रुपए का प्रॉफिट रिकॉर्ड कर चुका है। अगर हम इस साल के तीनों मंथ को कंबाइन करके देखें तो बावन सौ करोड़ रुपए के प्रॉफिट पर यह बैंक बैठा है और पिछले साल के अंदर नाइन मंथ बेसिस पर का प्रॉफिट साढ़े तेरह सौ करोड़ रुपए का था। टू एट्टी एट परसेंट के आसपास की बैंक के प्रॉफिट में ग्रोथ है नाइन मंथ बेसिस पर। और इस फुल फाइनेंशियल ईयर के अंदर इस बैंक के प्रॉफिट में काफ़ी बड़ा उछाल दिखने वाला है। पिछले साल नाइन मंथ बेसिस पर यह बैंक लगभग वन पॉइंट टू रुपीज़ के ईपीएस पे बैठा था, इस साल लगभग फोर पॉइंट सेवन फाइव रुपीज़ के ईपीएस पे बैठा है बैंक। और बात करें एफ वाई ट्वेंटी फोर की, लगभग साढ़े सात हज़ार से आठ हज़ार करोड़ रुपए का प्रॉफिट होगा इस बैंक का इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर, और लगभग सेवन पॉइंट टू या सेवन पॉइंट फाइव रुपीज़ के ईपीएस वाला ये बैंक होगा। तो आप सोचिए, जब बैंक के ईपीएस में, प्रॉफिट में, एसेट क्वालिटी में, बिजनेस में, सभी चीज़ों में यहाँ पर इतनी अच्छी ग्रोथ दिख रही है, बैंक के लगातार यहाँ पर तो उसका इम्पैक्ट क्या बैंक के वैल्यूएशन पे नहीं पड़ेगा? ये कहीं ना कहीं बाजार इस चीज़ को समझ रहा है और जिसके कारण इस बैंक के शेयर की यहाँ पर री रेटिंग हुई है। क्यों ये बैंक का शेयर पिछले तीन चार महीने से अंदर के अंदर ही लगभग सिक्सटी रुपीज़ से एक सौ पाँच रुपये का हो चुका है? मुझे लगता है बाजार इसको कहीं ना कहीं समझ रहा है, बाजार इसके प्रॉफिट को कहीं ना कहीं समझ रहा है। और आगे क्यों री रेटिंग होगी, वो इस बेसिस पर होगी कि आगे भी इस बैंक के मुनाफे में बढ़ने की उम्मीद है। जैसा मैंने आपको बताया तो एफ वाई ट्वेंटी फोर के अंदर ये बैंक लगभग साढ़े सात हज़ार से आठ हज़ार करोड़ के प्रॉफिट वाला बैंक होगा। तो इस बैंक की फर्दर यहाँ पर री रेटिंग होती हुई दिखती है। एट्टी फाइव रुपये की बुक वैल्यू वाला ये बैंक है एट प्रेजेंट हम देखें, और इस फाइनेंशियल ईयर के अंत तक लगभग एट्टी सेवन से एट्टी एट रुपीज़ की बुक वैल्यू वाला बैंक होगा। अब आप सोचिए जब ये बैंक इतने बड़े प्रॉफिट पर बैठ रहा है और आगे आने वाले समय में बैंक डबल डिजिट आरओई वाला बैंक दिख रहा है, तो क्या इस फाइनेंशियल ईयर की अर्निंग के आधार पर इस बैंक को प्राइस टू बुक वैल्यू के हिसाब से लगभग दो का मल्टीपल नहीं मिल सकता? मैं इस फाइनेंशियल ईयर की अर्निंग पे बता रहा हूँ आपको, मार्च तक की बात कर रहा हूँ। यानी कि क्या ये बैंक आपको एक सौ अस्सी रुपये तक का टारगेट नहीं दिखा सकता? जब पीएसयू सेक्टर के अंदर छोटे-छोटे bank, bank of Maharashtra, IOB bank अपनी प्राइस टू बुक के हिसाब से चार के पाँच के मल्टीपल पे ट्रेड कर रहे हैं, तो क्या इस बैंक को दो का मल्टीपल नहीं मिल सकता? मिल सकता है। और आप देखिए पास्ट में बैंक बुक वैल्यू से डिस्काउंट पे काम कर रहे थे, उस समय किसी को नहीं लग रहा होगा कि ये बैंक अपनी बुक वैल्यू के पास भी आएंगे, और अब अपनी बुक वैल्यू को क्रॉस भी कर चुके हैं। तो ऐसा ही होगा, बैंक की री रेटिंग आगे भी होगी और उसकी री रेटिंग में ये बैंक आपको इस फाइनेंशियल ईयर की अर्निंग के आधार पर लगभग एक सौ अस्सी रुपये तक जाता हुआ दिख सकता है। और एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि मुझे लगता है ये साल बैंकिंग इंडस्ट्री के लिए काफ़ी अच्छा साबित होने वाला है। एक तो प्रॉफिट के लिहाज से, एक ग्रोथ के लिहाज से, और दूसरा इस इंडस्ट्री के अंदर जब इंटरेस्ट रेट घटेंगे तो मुझे लगता है बैंकिंग इंडस्ट्री के शेयरों में एक बूम होगा, एक ब्लास्ट होगा। उस समय ये बैंक आपके हाथ नहीं आएंगे और उस समय इनकी री रेटिंग होगी तो ये हो सकता है अपनी बुक वैल्यू के तीन से चार के मल्टीपल पर भी दिखाई दें, पर वो अभी थोड़ा लॉन्ग केस सिनेरियो है। पर अगर शॉर्ट सिनेरियो में बात करें, मुझे लगता है ये बैंक आपको आने वाले कुछ महीनों के अंदर एक सौ अस्सी रुपये तक के आसपास भी जाता हुआ दिख सकता है, क्योंकि बैंक इस समय स्ट्रॉन्ग पोजीशन दिख, बैंक इस समय वेल पोजीशन दिख रहा है, स्ट्रॉन्ग पोजीशन में से बैंक इस समय दिखाई दे रहा है। फाइनेंशियल्स के लिहाज से, फंडामेंटल्स के लिहाज से, अर्निंग के लिहाज से, सभी पैमानों पर बैंक जो है अच्छा खासा इस समय परफॉर्म कर रहा है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात करते हैं एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।